सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 18 अप्रैल के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। और आज का वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखना, बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें पहला इंपॉर्टेंट प्रश्न तो ये रहा। तो प्रश्न क्या है? तो इस प्रश्न में पूछ रहे हैं कि अभी तीसरे लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार के लिए किसे चुना गया? तो आंसर होगा अमिताभ बच्चन को। तो पुरस्कार का नाम है लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार। 2024 में ये इसका तीसरा संस्करण है। और किसे चुना गया? अमिताभ बच्चन को चुना गया। आपको याद है इसका जो पहला संस्करण था वो 2022 में दिया गया था किसे? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। फिर दूसरा संस्करण 2023 में दिया गया था आशा भोसले को, और अब ये तीसरा दिया जा रहा है 2024 में किसे? अमिताभ बच्चन को। तो जैसा कि नाम से समझ में आ रहा है और मैंने आपको बताया, इस पुरस्कार की शुरुआत भारत रत्न और स्वर कोकिला दिवंगत लता मंगेशकर जी की स्मृति में वर्ष 2022 में इसकी शुरुआत की गई थी। तो बस इतना ही याद रखना है और यही मोस्ट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपका कि कौन सा पुरस्कार है, कौन सा संस्करण है और किसे दिया गया। अब ये अवार्ड वाला प्रश्न है, तो दिल थाम के बैठना। 2024 के सारे important most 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 important प्रश्न मैं आपको सारे यहाँ पे रिवाइज कराने वाला हूं अवार्ड से संबंधित। अभी 2024 का एबेल पुरस्कार, जिसे गणित का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है, ये मिला मिशेल टेलाग्रैंड को। एरास्मस पुरस्कार 2024 मिला अमिताभ घोष को। 2024 का प्रित्जकर पुरस्कार मिला रिकेन यामामोटो को, जापान के हैं। क्रिस मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब जीता है क्रिस्टिना पिस्कोवा ने, चेक रिपब्लिक की है। 2023 का जेडी बिरला पुरस्कार जीता है डॉक्टर अदिति सेन डे ने। और अभी ज्ञानपीठ पुरस्कार जो कि इसका अट्ठावनवां संस्करण था वो दो जनों को मिला है, जगगुरु रामभद्राचार्य जी और गुलजार को। अभी केपीपी नाम्बियार पुरस्कार जीता है या मिला है किसे? इसरो के जो अध्यक्ष हैं एस सोमनाथ को। C K Naidu life time achievement award मिला रवि शास्त्री और फारूक इंजीनियर को। अभी असम का जो सर्वोच्च सम्मान है असम वैभव, वो मिला पूर्व चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहे रंजन गोगोई साहब को। एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार मिला अभी बी आर कंबोज को। और अभी 2023 का शस्त्र रामानुजन पुरस्कार मिला रुइक्सियांग झांग को। और साहित्य अकादमी पुरस्कार की बात करें तो हिंदी का मिला था संजीव को और अंग्रेजी का मिला है नीलम शरण गौर को। तो संजीव को तो उनके उपन्यास मुझे पहचानो के लिए मिला और नीलम शरण गौर को उनके नॉवल रेक्यूम इन रागा जानकी के लिए मिला। अभी तैंतीसवां व्यास सम्मान किसे मिला था? पुष्पा भारती को यादें यादें और यादें के लिए। और अभी तैंतीसवां सरस्वती सम्मान मिला प्रभा वर्मा को। ये मलयालम कवि हैं, इन्हें इनके उपन्यास रुद्र सात्विकम के लिए मिला ये तैंतीसवां सरस्वती सम्मान। तो इस एक प्रश्न में मैंने आपको लगभग 15 से 16 इंपॉर्टेंट प्रश्न जो कि सारे के सारे संबंधित है अवार्ड से, और ये सारे के सारे 2024 के ही अवार्ड है, पिछले तीन महीने में आपने पढ़े, वो हमने सारे यहाँ पे रिवाइज कर लिए। तो क्रे तो CREK EXAM पे Current Affairs पढ़ने का यही आपको बेनिफिट मिलता है, सबसे कम समय में सबसे ज्यादा एग्जाम ओरिएंटेड आपको प्रश्न यहाँ पे करवाए जाते हैं और साथ में रिविजन भी। और आज एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट भी होने वाला है अपना CREK EXAM Application का, आगे बताऊंगा या बिल्कुल लास्ट में बताऊंगा, पहले हम क्वेश्चन कवर करते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं।
फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी भारत की पहली हाइब्रिड पिच का निर्माण ये कहां पे किया जाएगा? तो आंसर होगा धर्मशाला। धर्मशाला कहां है? हिमाचल प्रदेश में। तो हिमाचल प्रदेश में एचपीसीए स्टेडियम ने एक नई प्रकार की पिच स्थापित की है, जो बीसीसीआई के द्वारा अनुमोदित यानी कि अप्रूव्ड होने वाली अपनी तरह की पहली पिच होगी। ये एक हाइब्रिड पिच है। अब ये हाइब्रिड पिच क्या होता है? मतलब मैदान में नेचुरल घास होती है, तो नेचुरल घास के साथ साथ पॉलीमर फाइबर की घास भी लगाई जाएगी। और अगर पूछे कि भारत की ये पहली हाइब्रिड पिच ये कौन सी कंपनी बना रही है, तो एस I S grass company जो कि नीदरलैंड की है। तो ये आप ध्यान में रखना कि भारत की पहली हाइब्रिड पिच का निर्माण कहां पे किया जाएगा, तो हिमाचल प्रदेश में। अच्छा, इसी से मिलता जुलता एक प्रश्न मुझे याद आ रहा है कि भारत की पहली महिला पिच क्यूरेटर कौन बनी थी? ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है भैया। तो आंसर होगा जयसिंता कल्याण। अच्छा, इस प्रश्न में मैं बहुत इंपॉर्टेंट आपका रिवीजन करवाने वाला हूं। मतलब जितने भी स्टेडियम्स अभी हमने Current Affairs में पढ़े हैं वो किसी न किसी कारण से न्यूज में रहे, या तो उनके नाम बदले गए या कुछ और कारण रहा, वो सारे मैं आपको यहाँ पे रिवीजन कराऊंगा। जैसे कि अगर बात करें, अभी कश्मीर में जो एक झेलम स्टेडियम है ना, उसका नाम बदला गया और नाम बदल करके हमारे जो पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे बिपिन रावत जी, उनके नाम पे रखा गया। अभी सचिन की स्टेचू कहाँ पे लगाई गई थी? वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में। अच्छा, भारत का या दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम ये नरेंद्र मोदी स्टेडियम है, जिसे पहले मोटेरा स्टेडियम कहते थे, आपको मिलेगा गुजरात के अहमदाबाद में। उसके अलावा मोहाली इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम, इसका नाम बदल के बलबीर सिंह सीनियर के नाम पे कर दिया गया। अच्छा, एक ये भी याद रखना कि भारत का तो दूसरा और दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहाँ पे बन रहा है? राजस्थान की कैपिटल जयपुर में। और उड़ीसा में जो भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम है, जो कहाँ पे बना? राउरकेला में, लेकिन इसका नाम बदल के बिरसा मुंडा जी के नाम पे कर दिया गया, ये याद रखना। पिछले साल जो हॉकी वर्ल्ड कप हुआ था वो यहीं पे हुआ था, जिसको जर्मनी ने जीता था, था याद होगा आपको। और अभी रायबरेली में जो हॉकी स्टेडियम है उसका नाम बदल के रानी रामपाल के नाम पे कर दिया गया था। पुणे में जो आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट है उसका नाम नीरज चोपड़ा स्टेडियम कर दिया। इंग्लैंड के लिसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड का नाम सुनील गावस्कर के नाम पे कर दिया गया। तो यहाँ पे वो सारे स्टेडियम मैंने आपको कवर कराए जो अभी न्यूज में रहे थे। तो चलो इसी बहाने आपका रिवीजन भी हो गया। अभी अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 17 अप्रैल को। तो हर साल 17 अप्रैल को वर्ल्ड हीमोफीलिया डे के रूप में मनाया जाता है। हीमोफीलिया ये एक अनुवांशिक रोग है, यानी जेनेटिक डिजीज है, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में फैलने वाली है। और इसमें होता क्या है, इसमें रक्त का थक्का नहीं जमता, यानी कि ब्लड क्लोट नहीं होता है। मतलब अगर एक बार हमें कहीं चोट लग गई, कट लग गया, तो फिर वो खून बहता ही रहेगा, वो बंद नहीं होगा। और इस रोग को शाही रोग भी कहा जाता है। क्यों कहते हैं शाही रोग? क्योंकि 19वीं शताब्दी में इंग्लैंड की जो महारानी हुआ करती थी, महारानी विक्टोरिया, उनको ये रोग हुआ था, इसीलिए इसे रॉयल डिजीज यानी कि शाही डिजीज भी कहा जाता है, शाही रोग भी कहते हैं। अच्छा, इस बार की थीम की बात करें, थीम क्या है? सभी के लिए समान पहुंच, सभी रक्त स्राव विकारों को पहचानना।
पहली बार इस दिन को 1989 में मनाया गया था। और बात करें 17 अप्रैल को ही क्यों मनाते हैं, क्योंकि वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ हीमोफीलिया जो कि इस दिवस को मनाता है, उसके जो संस्थापक थे उनका नाम था, नाम था फ्रैंक कैनबेल। उनका जन्मदिन होता है 17 अप्रैल को, इसीलिए 17 अप्रैल को ये दिवस मनाया जाता है। और अगर आपसे पूछे हीमोफीलिया के मामले सबसे पहले किस देश में पाए गए थे, तो आंसर होगा प्राचीन मिस्र में। अच्छा, जिस तरह से मैंने कहा कि हीमोफीलिया ये एक अनुवांशिक रोग है, उसी तरह से अगर मैं आपसे पूछूं जो नाइट ब्लाइंडनेस होता है, नाइट ब्लाइंडनेस को हिंदी में कहते हैं रतौंधी, जिसमें रात के समय दिखना बहुत कम हो जाता है या बंद हो जाता है, ये कैसा रोग है, अनुवांशिक रोग है या नहीं है? तो याद रखना वो एक अनुवांशिक रोग नहीं है। लेकिन कलर ब्लाइंडनेस की अगर बात करते हैं, जिसे हिंदी में कहते हैं वर्णांधता, वो एक अनुवांशिक रोग है, इसमें कुछ रंगों में आप अंतर नहीं कर पाते हो अगर किसी को ये रोग होता है तो। ये जो पॉइंट मैंने यहाँ पे आपको बताया, ये साइंस का भले ही प्रश्न है लेकिन इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलो ये इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है। अभी तक अप्रैल में जितने भी इंपॉर्टेंट डे हमने मनाए हैं वो सारे मैं आपको रिवाइज कराता हूं, बिल्कुल ध्यान से सुनना। देखो, 1 अप्रैल को उत्कल दिवस था, 2 अप्रैल को वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे, 4 अप्रैल को खदान जागरूकता दिवस, 5 अप्रैल अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस, 5 अप्रैल को ही नेशनल मैरीटाइम डे, 6 अप्रैल को एक तो अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस, राष्ट्रीय हस्तनिर्मित दिवस और नेशनल लाइब्रेरी डे, 7 अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे, 10 अप्रैल को वर्ल्ड होम्योपैथी डे, 11 अप्रैल को एक तो राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस और एक वर्ल्ड पार्किंसन डे, 12 अप्रैल को मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस और 14 अप्रैल को एक तो विश्व चगास रोग दिवस और वर्ल्ड क्वांटम डे और 14 अप्रैल को बी आर अंबेडकर जी की जयंती भी होती है और, और इस दिवस को हम इक्वलिटी डे के रूप में मनाते हैं। अभी 15 अप्रैल को वर्ल्ड आर्ट डे के रूप में मनाया गया था, कला दिवस के रूप में। तो ये अप्रैल के अभी तक इंपॉर्टेंट डेज हम मना चुके हैं, ये आपको ध्यान में रखने। अगला प्रश्न देखते हैं। और हाँ, मैं आपको याद दिला दूं, कल का वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो मैंने कल शाम को अपलोड कर दिया था, मॉर्निंग में अपलोड नहीं कर पाया था। क्यों नहीं कर पाया था, क्या कारण था, वो उस वीडियो में मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। यहाँ एक्सप्लेन करके आपका टाइम नहीं खराब करूंगा, तो वो जरूर से देखना। काफी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे छूट ना जाए, इसलिए मैं आपको याद दिला रहा हूँ कि वीडियो को मिस मत करना। और मैंने आपको पहले भी बताया कि मेरी साइड से अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है कि मेरे को टाइम नहीं मिल पाता, कहीं फंस जाता हूँ या कोई दिक्कत हो जाती है, तो मेरी पूरी कोशिश रहती है कि सुबह नहीं हो पाया तो दिन में, दिन में नहीं हो पाया तो शाम को, शाम को नहीं हो पाया, मैं अपनी पूरी जान लगा देता हूँ कि 7 8 9 बजे तक वो वीडियो आपको मिल ही जाए। मुझे पता है इतना लेट में वीडियो डालूंगा तो उसमें व्यूज वगैरह नहीं आएंगे, मेहनत भले ही मेरी उतनी लगने वाली है, लेकिन फिर भी आप लोगों का नुकसान ना हो इसलिए मैं वीडियो डालता हूँ। मैं चाहूँ तो यूं भी कर सकता हूँ कि दूसरे दिन दोनों डे का मिला करके डाल दें, लेकिन उसमें वो बात नहीं रहती है, वो आपको मजा नहीं मिलेगा जो सिंगल डे वाले वीडियो में मिलता है, क्योंकि दूसरे डे वाले में मिला करके डालेंगे तो कहीं ना कहीं कमी रहती रहती है, वो मुझे पता है। क्योंकि सिंगल डे का वीडियो आप देखेंगे 24 से 25 मिनट का बनाता हूँ, अब दूसरे दिन का 24-24 कितने हो गए, लगभग पचास मिनट के आसपास का तो बनेगा नहीं, तो अगर टाइम कम हो गया तो उधर कंटेंट भी कम हो जाएगा। तो जब तो जब तक मेरे साथ कोई बड़ी मुसीबत ना आ जाए, बड़ी मुसीबत जैसे बहुत सारी मुसीबत हो सकती है, देखो जैसे लैपटॉप खराब हो गया, लैपटॉप टूट गया, या फिर और भी कई सारी चीज़ें होती है, आप समझते हो, तो तब तक मेरी कोशिश रहती है अगर मेरे हाथ में है तो मैं ज़रूर बना करके दूंगा आपको वीडियो, आपका नुकसान नहीं होने दूंगा। तो ये आपका भी फर्ज होना चाहिए, ऐसा डेली कभी तो होता नहीं है, लेकिन जब भी हो वीडियो आपको जरूर देखना है, मिस नहीं करना है बस। और हाँ, अगर सेशन अच्छा लगता है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर देना। आज के वीडियो के लाइक का टारगेट रखते हैं सात हजार लाइक का। दोस्तों के साथ में भी शेयर करना है, स्टडी ग्रुप में एक बार शेयर जरूर कर देना यार। चलो अभी अगला प्रश्न देखते हैं। और आज तो आपको Application की खुशखबरी भी मिलने वाली है, तो इस बात पे तो लाइक कर ही देना यार। आज तो हमारा टारगेट पहुंचा दो सात हजार लाइक पे, मुझे भी खुशी हो जाए। चलो अगला प्रश्न देखते हैं। फिर फिर आपसे पूछ रहे हैं यूरोपियन स्पेस एजेंसी का प्रोबा थ्री मिशन कौन लॉन्च करेगा? तो आंसर होगा भारत। तो सूर्य का अध्ययन करने के लिए यूरोपियन स्पेस एजेंसी का जो मिशन है उसी का नाम है प्रोबा थ्री मिशन, और इसे भारत के इसरो के द्वारा लॉन्च किया जाएगा। तो इसमें यूरोपियन स्पेस एजेंसी ये सूर्य के कोरोना की स्टडी करेगा। कोरोना, ये सूर्य की जो बाहरी परत होती है उसे कोरोना कहा जाता है। पर इसमें एक समस्या ये आ जाती है कि सूर्य की ये जो बाहरी परत है वो सूर्य ग्रहण के वक्त ही दिखाई देती है, बाकी समय सूर्य की चमक के कारण उसे देख पाना मुश्किल होता है। तो उसकी स्टडी कैसे करी जाए? तो यूरोपियन स्पेस एजेंसी इस प्रोबा थ्री मिशन में एक आर्टिफिशियल सूर्य ग्रहण करवाएगा। इसमें ये दो अंतरिक्ष यान को भेज रहा है जिनके नाम है कोरोनोग्राफ और ऑकुल्टर, और ये सूर्य के कोरोना की स्टडी करेंगे। मतलब मैं आपको इमेजेस यहाँ पे दिखा रहा हूं, आप फोटो देख करके समझ पाओगे। ये दोनों सैटेलाइट आपस में मिल करके 144 मीटर लंबा एक उपकरण, एक इंस्ट्रूमेंट बनाएंगे जिसे सोलर कोरोनोग्राफ के नाम से जाना जाएगा, और इससे वैज्ञानिकों को कोरोना का अध्ययन करने में, स्टडी करने में मदद मिलेगी। मतलब सूर्य ग्रहण से आप क्या समझते हो? जब सूरज के आगे कोई ऑब्जेक्ट आ जाता है तो उसकी रोशनी हमारे तक नहीं पहुंच पाती है, उसी को सूर्य ग्रहण बोलते हैं। तो इसमें ये जो दो अंतरिक्ष यान भेज रहे हैं तो ये कैसे काम करेंगे? एक अंतरिक्ष यान के आगे, या यूं कहूं कि सूर्य और एक अंतरिक्ष यान के बीच में दूसरा वाला अंतरिक्ष यान आ जाएगा, तो जो पीछे वाला है उसको सूरज नहीं दिखाई देगा, उसके लिए वो सूर्य ग्रहण का काम कर गया। तो इस तरह से ये काम करेंगे, आप समझ पा रहे होंगे। तो याद रखना, इस प्रोबा थ्री मिशन को इसरो लॉन्च करेगा। किसका है? यूरोपियन स्पेस एजेंसी का है। सूर्य की स्टडी करने के लिए है। कौन लॉन्च करेगा? इसरो लॉन्च करेगा। किस रॉकेट का यूज होगा यहाँ पे? तो P S L V X L का। अच्छा, वैसे भारत का भी तो एक सूर्य मिशन है, हमने लॉन्च किया था, क्या नाम है उसका? आदित्य एल वन मिशन। अभी यहाँ पे यूरोपियन स्पेस एजेंसी की बात करते हैं तो इसकी स्थापना होती है स्थापना होती है 1975 में, हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में मिलेगा, और इसके जो हेड हैं, जो डायरेक्टर जनरल हैं, उनका नाम है जोसेफ। आपको याद होगा 2023 में हमने पढ़ा था कि यूरोपियन स्पेस एजेंसी इसने बृहस्पति के चंद्रमाओं पर जीवन की खोज करने के लिए एक जूस मिशन लॉन्च किया था। यहाँ पे जूस का मतलब हो गया Jupiter ice moon explorer mission, और इससे पहले इसने यूक्लिड स्पेस टेलीस्कोप को भी लॉन्च किया था। तो ये सारे पॉइंट्स ध्यान में रखना इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न देखते हैं।
फिर आपसे पूछ रहे हैं, हाल ही में शेख अहमद अब्दुल्ला अल अहमद अल सबा ये किस देश के अभी नए प्रधानमंत्री बने? तो आंसर होगा कुवैत के। तो कुवैत के नए प्रधानमंत्री बने हैं, ये इनका नाम है शेख अहमद अब्दुल्ला अल अहमद अल सबा। शेख अहमद अब्दुल्ला नाम याद रख लो आप, बहुत बड़ा नाम है। और अभी तक जो यहाँ के प्रधानमंत्री हुआ करते थे उनका नाम था शेख मोहम्मद सबा अल सलेम अल सबा। इन्होंने इस्तीफा दे दिया, इसी कारण से अभी यहाँ पे नए प्रधानमंत्री बने हैं। कुवैत की बात करें, कैपिटल इसकी कुवैत सिटी होती है, करेंसी है कुवैती दिनार। और आपको पता है जब भी इंटरनेशनल अपॉइंटमेंट्स वाला प्रश्न आता है, और इंटरनेशनल अपॉइंटमेंट भी वो जब किसी देश में कोई प्रधानमंत्री या प्रेसिडेंट बन रहे हैं तो उस साल के सारे इंपॉर्टेंट इस तरह के अपॉइंटमेंट मैं आपको रिवाइज करवाता हूं। तो इस साल में तो अभी तीन महीने हुए हैं, जनवरी फरवरी मार्च। तो जनवरी फरवरी मार्च में हम देखेंगे किस किस देश में कौन कौन प्रधानमंत्री या प्रेसिडेंट बने हैं। तो बिल्कुल ध्यान से देखना, 2024 पूरा कंप्लीट आपका करवा दूंगा इसी एक प्रश्न में। तो अभी कल ही हमने देखा सिंगापुर के प्रधानमंत्री बने लॉरेंस वोंग उनका नाम है। आइसलैंड के प्रधानमंत्री बने थे बनर्जी बेनेडिक्टसन। स्लोवाकिया के प्रेसिडेंट बने पीटर पेलेग्रिनी। इजिप्ट के तीसरी बार प्रेसिडेंट बने Abdel Fattah al Sisi. Democratic Republic of Congo की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है जुडिथ सुमिनवा तुलुका। सेनेगल के प्रेसिडेंट बने बासियो डियोमाय फे। पुर्तगाल के प्रधानमंत्री बने लुइस मोंटेनेग्रो। आयरलैंड के प्रधानमंत्री बने साइमन हैरिस। फिलिस्तीन के प्रधानमंत्री बने मोहम्मद मुस्तफ़ा। हंगरी के प्रेसिडेंट बने तामस सुलियोक। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री बने शहबाज शरीफ और प्रेसिडेंट बने आसिफ अली जरदारी। इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट बने प्रबोवो सुबियांतो। यमन के प्रधानमंत्री बने अहमद अवद बिन। अल सल्वाडोर के प्रेसिडेंट बने नयाब बुकेले। कजाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री बने ओल्जास बेक्टेनोव। फिनलैंड के प्रेसिडेंट बने अलेक्जेंडर स्टब। कोमोरोस के प्रेसिडेंट बने अजाली असोमानी। ग्वाटेमाला के नए प्रेसिडेंट बने बर्नार्डो एवरेलो। ताइवान के प्रेसिडेंट बने लाई चिंग ते। फ्रांस के सबसे युवा व पहले समलैंगिक प्रधानमंत्री बने थे गैब्रियल एटल। चाड के प्रधानमंत्री बने सुक्सेस मसरा और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो के प्रेसिडेंट बने थे फेलिक्स त्शिसेकेदी। तो ये 2024 के ही सारे अपॉइंटमेंट्स हैं, इंटरनेशनल अपॉइंटमेंट्स, जहां पे किसी देश में कोई प्रधानमंत्री या प्रेसिडेंट बने। सारा इस एक प्रश्न में मैंने आपको कवर करवा दिया, ध्यान रखना। और बार बार इसी तरह से मैं आपको रिपीट कराता रहूंगा तो ये चीजें आपको इस तरह से ही याद होंगी और याद हो जाएंगी, आप चिंता मत करो। तो फिर अभी अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में डिस्कस थ्रोवर जिनका नाम है माइकोलास अलेक्ना, इन्होंने पुरुषों का पुराना विश्व रिकॉर्ड तोड़ दिया। आपसे पूछ रहे ये किस देश के हैं, तो ये लिथुआनिया के हैं। तो लिथुआनिया के डिस्कस थ्रोवर हैं माइकोलास अलेक्ना और इन्होंने अभी एथलेटिक्स इतिहास में अपना नाम दर्ज कराया। कैसे? उन्होंने भी 74.35 मीटर दूर तक डिस्कस जो थ्रो होता है वो करके, डिस्कस को फेंक करके ट्रैक और फील्ड में पुरुषों के सबसे लंबे समय तक चले आ रहे विश्व रिकॉर्ड को तोड़ दिया। अभी तक जो पिछला रिकॉर्ड था वो कितना था?
और किसने बनाया था, कब बनाया था, बात करें तो पिछला रिकॉर्ड 74.08 मीटर का था, जो 1986 में बनाया गया था। किसके द्वारा? जुर्गन शुल्ट के द्वारा। वो एक जर्मन थ्रोवर थे। और ये देखो, ऐसा रिकॉर्ड था जो कि 38 सालों से कोई भी नहीं तोड़ सका, पर अब जाकर के तोड़ दिया। किसने तोड़ दिया तो इनका नाम इंपॉर्टेंट रहेगा और ये किस देश के हैं ये भी याद रखना। और कितना अब इनका नया रिकॉर्ड है, ये तीन पॉइंट आप याद रखना। तो नाम क्या है? माइकोलास अलेक्ना, लिथुआनिया के डिस्कस थ्रोवर है। और कितना अभी इन्होंने रिकॉर्ड बनाया? 74.35 मीटर का। लिथुआनिया की कैपिटल क्या होती है? विलनियस होती है, यूरोपियन कंट्री है। अच्छा, भारत के कुछ फेमस जो डिस्कस थ्रोअर है, वैसे तो बहुत सारे हैं, लेकिन जो फेमस हैं अक्सर न्यूज में बने रहते हैं, कुछ ना कुछ मेडल जीत के लाते हैं। जैसे उसमें से एक तो कमलप्रीत कौर का नाम तो आप सबने सुना होगा, एक कृष्णा पूनिया का नाम भी सुना होगा, नवजीत कौर ढिल्लन का नाम भी सुना होगा। तो ये दो तीन नाम बड़े फेमस रहते हैं। जब भी डिस्कस थ्रो की बात आती है तो ये भारतीयों के नाम भी ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में इसरो ने किस वर्ष तक अंतरिक्ष को मलबा मुक्त बनाने का लक्ष्य रखा है? तो आंसर होगा 2030। तो अभी इसरो ने, तो अभी इसरो के जो अध्यक्ष हैं एस सोमनाथ, अभी उन्होंने ही घोषणा की है कि भारत का लक्ष्य है कि 2030 तक मलबा मुक्त अंतरिक्ष का निर्माण किया जाए। एस सोमनाथ जो है हमारे इसरो के अध्यक्ष, ये अंतरिक्ष विभाग के सचिव भी हैं। और अभी उन्होंने बताया कि वर्तमान में हमारी कक्षा में 54 अंतरिक्ष यान क्रियाशील हैं, यानी कि काम कर रहे हैं, और कुछ अन्य वस्तुएं भी हैं जो अब काम नहीं कर रही हैं, वो मलबे की तरह, कचरे की तरह अब वहां पे उपस्थित हैं, प्रेजेंट हैं। तो बस इन्हीं बेकार हो चुकी वस्तुओं को हटाने के लिए हमें काम करना है, अंतरिक्ष को मलबा मुक्त बनाना है। 2030 का टारगेट है, याद रखना। वैसे इसरो के पास दो और टारगेट हैं जो कि मोदी जी ने दिए थे। एक तो 2035 का टारगेट है कि भैया हमें अपना खुद का अंतरिक्ष स्टेशन, स्पेस स्टेशन तैयार करना करना है, और एक टारगेट है 2040 का, जिसमें हम हमें चांद पर इंसानों को भेजना है। और टारगेट में आपको ये तो याद होगा ही सही, हमारा नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन का टारगेट 2070 का है और ऊर्जा स्वतंत्र होने का लक्ष्य 2047 का है। देखो इसरो की बात हो रही है यहाँ पे, इसरो मतलब इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, स्थापना होती है 1969 में और इसका हेडक्वार्टर मिलेगा बंगलुरु में। चेयरमैन आपने कहा एस सोमनाथ हैं। इनसे भी दो प्रश्न याद रखने हैं। एक तो इनकी ऑटोबायोग्राफी आई थी जिसका नाम है निवालु कुदीचा सिम्हांगल, मलयालम भाषा में है, और अभी इनको के पी पी नाम्बियार पुरस्कार मिला था। और मोटो क्या होता है इसरो का? Space technology is in service of humankind. इसके अलावा इसरो अभी तीन कारण से न्यूज में था, मतलब तीन तरह के पुरस्कार मिले। एक तो यूएसए का प्रतिष्ठित John L Jack Swigert junior पुरस्कार मिला था इसरो की चंद्रयान थ्री की टीम को, और इससे पहले इसरो को लीफ एरिक्सन अवार्ड मिला था, और उससे पहले चंद्रयान थ्री के लिए ही एविएशन वीक अवार्ड भी मिला था। तो ये सब कारण से इसरो न्यूज में है, ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं।
फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में कहां की तिरंगा बर्फी को जीआई टैग मिला? तो आंसर होगा वाराणसी। तो अभी उत्तर प्रदेश के बनारस की तिरंगा बर्फी को जीआई टैग मिल गया है। देश की आजादी के आंदोलन के समय क्रांतिकारियों की खुफिया मीटिंग व गुप्त सूचनाओं के आदान प्रदान के लिए तिरंगा बर्फी ईजाद हुई थी। इसमें केसरिया रंग के लिए केसर, हरे रंग के लिए पिस्ता, बीच में सफेद रंग के लिए खोया व काजू का इस्तेमाल किया जाता है और अभी इसे जीआई टैग मिल चुका है। इसके अलावा विश्व प्रसिद्ध बनारस डलुआ धातु शिल्प को भी जीआई टैग मिला है। याद रखना, काशी को सर्वाधिक विविधता वाला जीआई शहर भी कहा जाता है। आप जानते हो कि इस राज्य में सबसे ज्यादा प्रोडक्ट्स को जीआई टैग मिल चुका है। तो अभी तक तो वैसे तमिलनाडु नंबर वन पे था, लेकिन अभी उत्तर प्रदेश नंबर वन पे आ गया, जिसके सबसे ज्यादा उत्पादों को, सबसे ज्यादा प्रोडक्ट्स को जीआई टैग मिल चुका है। जीआई मतलब ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग। ये अधिनियम है 1999 का, लागू हुआ 2003 में। पहली बार जीआई टैग मिला था 2004 में, किसे? दार्जिलिंग टी को, ये पश्चिम बंगाल की है। तो ध्यान रखना ये। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में जारी टाइम्स की 2024 की 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में किस भारतीय अभिनेत्री को शामिल किया गया है? तो आंसर होगा आलिया भट्ट को। तो अभी टाइम्स मैगजीन ने 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची जारी की है, जिसमें भारतीय अभिनेत्री की हम बात कर रहे हैं तो वो है आलिया भट्ट, जिनको इसमें शामिल किया गया। अच्छा, आलिया भट्ट का नाम आते ही इनसे संबंधित दो पुरस्कार आपको याद रखने हैं। एक तो अभी सऊदी अरब में जॉय अवार्ड पाने वाली ये पहली भारतीय महिला बनी थी, ये हमने पढ़ा था। और पिछले साल जो नेशनल फिल्म अवार्ड्स 2023 की हमने बात करी थी, वहां पे गंगूबाई काठियावाड़ी के लिए बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला था, गंगूबाई काठियावाड़ी, जिसके डायरेक्टर कौन है? संजय लीला भंसाली। और यहाँ पे हम बात कर रहे हैं टाइम्स की 2024 की 100 सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में। वैसे ये केवल एक ही भारतीय नहीं है, लेकिन यहाँ पे हम बात कर रहे हैं भारतीय अभिनेत्री की, तब तो ये एक ही है। वैसे दो तीन भारतीय और हैं, जैसे कि एक भारतीय निर्देशक हैं देव पटेल, वो भी इसमें शामिल हैं, और एक जो हमारे रेसलर हैं साक्षी मलिक, उनको भी इस लिस्ट में शामिल किया गया है। तो प्रश्न यहाँ पे हमारा भारतीय अभिनेत्री से था, तो उत्तर आलिया भट्ट हो गया। तो ध्यान रखना इनका नाम। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में दीपेंद्र सिंह ने टी ट्वेंटी में एक ओवर में छह छक्के लगाए हैं, वे किस देश के खिलाड़ी हैं? तो आंसर होगा नेपाल। तो नेपाल के 24 वर्षीय ऑलराउंडर हैं ये दीपेंद्र सिंह, पूरा नाम है दीपेंद्र सिंह एरी। और अभी उन्होंने कतर के खिलाफ ACC T twenty international premier cup मुकाबले में एक ओवर में छह छक्के लगा डाले। और ऐसा करने वाले वो नेपाल के तो पहले खिलाड़ी बन गए, साथ ही टी ट्वेंटी में ऐसा करने वाले वो दुनिया के तीसरे खिलाड़ी बन गए हैं। सबसे पहले ये कारनामा किया था टी ट्वेंटी में युवराज सिंह ने, फिर उसके बाद वेस्ट इंडीज के किरोन पोलार्ड ने, और अब ये दीपेंद्र सिंह, तो नाम इनका भी ध्यान रखना। और यह था आज का आपका Current Affairs का सेशन। तो दो बातें आपको याद दिला रहा हूँ फिर से, एक तो सेशन को आपने लाइक नहीं किया तो अभी तक लाइक जरूर करना दोस्त, और अपने दोस्तों के साथ में जो भी आपका स्टडी ग्रुप होता है व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, या जो भी सोशल मीडिया आप यूज करते हैं, तो प्लीज एक बार उस सोशल मीडिया को अच्छे काम के लिए भी या मेरी हेल्प के लिए भी यूज जरूर करना, इसे शेयर जरूर करना। बाकी दूसरी बात ये याद दिला दूं, कल का वीडियो नहीं देखा इसके बाद वो जरूर देख लेना। और सबसे इंपॉर्टेंट जिसका आप इंतजार कर रहे हैं बेसब्री से, CRACK EXAM की Application। तो Application आ चुकी है। Application एक्चुअली में एक दो दिन पहले ही आ गई थी, लेकिन मैंने आपको बताया नहीं था। कारण मैं आपको बता रहा हूँ क्यों नहीं बताया था, क्योंकि देखो Application अभी नई नई बन के आई है और अभी वो खाली है, उसमें कुछ भी नहीं है। क्योंकि अगर आप हमारे पुराने स्टूडेंट्स हैं तो आपको पता है मेरे पास बड़े बड़े चैनल्स की तरह टीम वगैरह नहीं है कि मैं उनसे कह दूं भैया ये काम कर देना, शाम तक ये काम चाहिए या ऐसा या वैसे, सारा काम मुझे ही करना है। तो मुझे उसमें चीज़ें अपलोड करने में थोड़ा समय लगेगा। तो खाली Application आपको बताने से कोई मतलब नहीं था। उसके अलावा नई Application है तो अभी पूरी तरह से मुझे वो ऑपरेट करनी आ नहीं रही है, फिर भी मैंने कुछ क्विज वगैरह तो डाली है। धीरे धीरे थोड़ा समय लगेगा, कम से कम आप मान लो पंद्रह बीस दिन या महीना भर मान के चलो, जनवरी से अभी तक पूरा अप टू डेट करने में, अपलोड करने में, जिसमें क्विज वगैरह भी आ जाएगी, PDF वगैरह भी आ जाएंगी। पहले मैं Current Affairs से ही और PDF डालना ताकि करंट की तो आपको मिलती रहे, और फिर पीछे की भी मैं धीरे धीरे डालता रहूंगा। और उसके अलावा बाकी जो पुरानी Application में आपने देखे होंगे बहुत सारी तरह की क्विजेस थी, स्टैटिक थी और बहुत सारी तरह की, तो वो भी साइड बाय साइड धीरे धीरे मैं डालूंगा। और Application में चलाना सीख रहा हूँ अभी। आप जैसे आज मैंने आपको बता दिया ना, आप उसमें देखो कि बहुत सारी चीज़ें अभी काम नहीं कर रही होंगी, जैसे उसमें टेलीग्राम का ऑप्शन होगा, नीचे यूट्यूब का ऑप्शन होगा, आप दबा के देखोगे वो काम नहीं करेगा क्योंकि वो मुझे अभी चलाना आया नहीं है, वो कैसे वहाँ पे उसमें लिंक डालना है वगैरह। तो मैं सीख रहा हूँ, पूछ पूछ के उनसे करने की कोशिश कर रहा हूँ। मैंने डेवलपर को बोला था कि एक बार मुझे बना करके भेज देना कि कैसे काम करता है, लेकिन वो भी पता नहीं कहीं व्यस्त है। तो ठीक है, अभी आपका तो काम आप चालू कर दो, क्विज लगाना आप चालू कर दो। अभी करंट की तो आपको क्विज मिल जाएगी, जैसे आज की जो डेट है उसकी आपको मिल जाएगी, पीछे की भी आप धीरे धीरे डाल रहा हूँ, PDF भी आपको मिल जाएगी, है ना। बाकी जैसे और कुछ नया डलता रहेगा तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, आपको पता चल जाएगा या मैं बता दूंगा कि जैसे कि हाँ भाई, जैसे कि हाँ भाई जनवरी, फरवरी या मार्च, इसमें मैंने टॉपिक वाइज भी डाल दिया है, अपॉइंटमेंट्स भी डाल दिए हैं, सम्मेलन भी डाल दिए, मिलिट्री एक्सरसाइज की लगा लो, ये लगा लो, वो लगा लो, जैसे जैसे होता जाएगा मैं आपको बता दूंगा, है ना। लेकिन फिर भी आप मान के चलें, देखो सच बोलूंगा झूठ नहीं बोलूंगा, महीना भर तो मुझे चाहिए होगा इसको जनवरी से अभी तक अप टू डेट करने में। और Application शायद अभी प्ले स्टोर पे आपको सर्चिंग में ना आए तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है और नीचे कमेंट बॉक्स में भी डाल दिया है, तो उस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट वहां पहुंच जाओगे। और जब आप लॉगिन वगैरह करते हो ना तो बाद में आप लोगों के साथ दिक्कत आती है कि हम पासवर्ड भूल गए, तो बड़ा सिंपल सा पासवर्ड डाल लिया करो, अपना निकनेम डाल लिया करो ताकि आपको दिक्कत ना आए। तो बस यही कारण था, एक आध दिन से मैंने आपको बताया नहीं था क्योंकि चीजें एक बार डल जाती तो उसके बाद में बताना चाह रहा था। तो अब तो खुश हो गए होंगे आप, तो आज तो हमारे लाइक का टारगेट पूरा कर दोगे ना। तो चलो अभी कल के प्रश्न का मैं आपको क्विक रिवीजन करा दूं, फिर सेशन एंड करते हैं।
तो पहला प्रश्न पूछा था अभी, किस पुरुष क्रिकेटर को Wisden leading cricketer of the year 2024 चुना गया? तो आंसर होगा पैट कमिंस। फिर पूछा अभी प्लास्टिक ओवरशूट डे रिपोर्ट के अनुसार कुप्रबंधित प्लास्टिक कचरे के मामले में भारत कौन से स्थान पर है? दूसरे स्थान पे। फिर पूछा न्यूज वीक कवर पर नजर आने वाले दूसरे भारतीय प्रधानमंत्री कौन है? तो आंसर होगा नरेंद्र मोदी। फिर पूछा सिंगापुर के अगले प्रधानमंत्री बनेंगे कौन? लॉरेंस वोंग। फिर पूछा सूडान पर अंतर्राष्ट्रीय मानवतावादी सम्मेलन का आयोजन ये कहाँ पे हुआ? पेरिस में। फिर पूछा ग्लोबल फॉरेस्ट वॉच की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2001 से 2023 के बीच सर्वाधिक वृक्ष आवरण हानि कहाँ पर हुई? तो आंसर होगा असम में। फिर पूछा केंद्र सरकार ने बागवानी किसानों को सब्सिडी देने के लिए कौन सा डिजिटल प्लेटफॉर्म तैयार किया? सीडीपी सुरक्षा। फिर पूछा लोंगटे यूलो त्योहार कहाँ पे मनाया गया? तो आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश। फिर पूछा बारहवीं बार राष्ट्रीय महिला कैरम का खिताब किसने जीता? रश्मि कुमारी ने। और आखिरी प्रश्न पूछा नेपाल में यूपीआई भुगतान सेवा प्रारंभ करने के लिए ई सेवा और एच ए एन पोखरा के साथ समझौता किया अभी फोन पे ने। अभी कल का होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था कि फेडरल रिजर्व बैंक का पहला उपाध्यक्ष किसे बनाया गया? तो आंसर होगा सुष्मिता शुक्ला। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब ये आज का आपका होमवर्क प्रश्न।